कि आए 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 हम तारिक मेहमूद सब को हम दन्यवाल और मस्कार बोलते हैं दिफैब्रीकेटर चाइनल में आज हमने क्या त्यार करना है हाओ तू मेक कौन इन प्लेट यानि कौन का हमने कौन बनाना है एक प्लेट का उसमें हमने ओडी दिया है 220 जिरो 220 और उसका हइट है 100 mm और यह अपना स्केच सामने नजर आ रहा है यह आए से फुल रेडी हैं बिलकुल डैडी अपने त्रीक करा लगी क्या है उसका ओडी हमने रखा 220 और उसका रिच्ट जो है वह वह 100 mm हाईट रखा है उसके बार हमने क्या करना है में आफला दीए इसका निकालना है यह जए इस यनि कितना तेपर निकालने के लिए आमने जो टूटवांटी रखा हुआ है और इसका छोटा उसका हमने हाफ करना यह िदर वर्टिकल अमूद देराना है वह वान टैन अइगा वान तैन इदर आएका उसका है कितना आगया 100 mm तो इसका हमने रेडियस निकालने के लिए ये नीचे एक मसला भी सब्रस दिया हुआ है उसमें हमने रखना है 100 यानि उसका हाइट उसका स्केल लेना है प्लस 110 उसका जो अमूद काईदा है उसका स्केल लेना स्केल लेने के बाद अंडरूट करेगा तो 148 जो है 6 हमने अबरी छोटा रेडियस भी न काल लिया और बड़ा रेडियस भी इदर हम बड़ा रेडियस का डाया दिखा रही है यानि राडियस है 148 तूसका पुर्कार को लेंगे और सेंटर में रके उसको सर्कल कमाएंगे तो ऊसका जो डाया है वो 296 है उसका सीचन निकाल के लिए यह सीय एफ हमारा है जी उसका जो डाया उसको मॉल्टिप्लाई करेंगे और या निंपाई की किमत के 3.142 उसको मॉल्टिप्लाई किया तो 930 आया CF 930 हमने उसके में से CF में से हमने 1 डिगरी का value निकालना है 1 डिगरी का value कैसे निकालेगा जो जो जतना CF है उसको ड्वाइड गरेगा 360 पे तो उसका 1 डिगरी का value आगया 2.58 2.58 अगर हमने आगे हमने क्या किया है छोटा डाय चोटा डाय कैसे लगाना है उसका radius था 110 तो 110 का पुरकार कोला और यह हमने circle लगाया और उसका ODI आया 220 और हमने उसका CF निकाला 220 multiply 3.142 तो उसका जो CF है 691 है और बड़ा CF है था 930 था उसमें से minus किया 691 तो उसका जो different है वो 239 आया जो balance हमारा CF बचा उसको हम divide करेंगे जो बड़े CF से हमने value निकाला था एक degree का वो था value हमारा 2.58 balance CF से हमने divide किया 2.58 तो हमारा जो value है 92.63 degree हमने उसका जो circle में से total degree जो निकालना है वो आया 92.63 और हम दिखा रहे हैं आपको आगे यह यह मारा जो radius है वो 148 जो निकाला था उसका हमने circle लगाना है divider याप और कार खोलके divider याप और कार खोलके तो हमारा जो बड़ा डाया वो यह है 296 296 उसका जो डाया है 296 यानि इसका बड़ा डाया लगाना का है उसमें से हमने जो निकालना है पीस वो 92 डिग्री निकालना है उसमें 92 डिग्री में से हमको क्या चाहिए call length call length निकालने के लिए हमारे पास कुलिया है sign degree dividing to multiply to 96 296 क्या है इसका डाया है circle का जितना हमने plate पे लगाया हुए तो sign 92.63 dividing to multiply to 96 तो sign उसका half कितना आगया sign 46.33 multiply इसका डाया 296 जो answer आया वो 216 mm है वो हमारा क्या आगया call length इधर से लेकर इधर तक यह हमारा जो हमने tape के जरीए marking करना है हमने call length के बारे में बताना है तो 216 216 हमने कैसे निकालना है call length sign degree मैं उसको dividing करेंगे 2 पे और उसके multiply करेंगे डाय पे 296 उसका डाया है sign का value जो है 92 जो है वो 92 यानि 92 डिग्री है 92.63 dividing 2 multiply 296 तो हाफ जो हाएगा जो हाएगा वो 46.33 है उसको multiply किया डाय से 296 उसका जो answer है 216 एम एम अंसर है वो क्या है मारा ये call length है यानि 92 डिग्री का वो call length ये वाला ये call length है हमने ये piece निकालने के लिए ये value निकाला है और हमको अगर arc length चाहिए तो arc length का इतना दूरूरत नहीं है लेकन फिर भी हम निकाल सकते हैं उसको check करने के लिए arc length कैसे निकालने है डिग्री को multiply करेंगे वान डिग्री से डिग्री कितना है हमारा 92 है और वान डिग्री का value जो हमने CF बड़े CF से code dividing किया था 366 पे 360 0 बे तो उसको dividing करने के लिए 2.58 जो हमारा वान डिग्री का value था उसको हमने 92 डिग्री से multiply किया तो 239 mm answer आया है वो क्या हमारा arc length और यह जो हमारा जो red नशान नजर आ रहा है line नजर आ रहा है वो हमने पीस सक्रैब में काटने के लिए यह खतम करना है यह पीस हमने निकाल के जो बाकी पीस यालो कलर में है वो हमने uses में इस्तमाल करना है यानि उसका कौन बनाना है उसको brand करके यह ता हमारा आज का topic कौन बनाने का अब भाईयों से सबसे request है कि हमारा जो defabricator channel है इसको like भी कीजिए subscribe भी करना है और दोस्तों को share भी करना है ताके और इसमें कोई problem हो तो comment के जरीए हम से पूछ सकते हैं next video में हम आपको बताएंगे इंचाल झाल